नमस्कार दोस्तों, Shaurya Classes में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है जतिन। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हिंदी व्याकरण की पाठ्ययोजना कैसे बनाई जाती है। और दोस्तों आज का जो हमारा प्रकरण है वो है पर्यायवाची शब्द। दोस्तों जब भी हम कोई हिंदी व्याकरण की पाठ्ययोजना बनाते हैं या लिखते हैं तो उससे पहले हमें कुछ चीज़ें लिखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, जैसे विद्यालय का नाम क्या है, कक्षा कौन सी है, उसका वर्ग क्या है, दिनांक क्या है जिस दिन हम पाठ्ययोजना प्रस्तुत करेंगे, दिवस क्या है, विषय क्या है, विषय हिंदी व्याकरण रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये व्याकरण की पाठ्ययोजना है, कालांश और प्रकरण कौन सा है, प्रकरण हमने लिया है पर्यायवाची शब्द, अवधि क्या है, अवधि आप जो भी होगी आपकी कक्षा के अनुसार आप वो लिख सकते हैं, छात्र अध्यापक और छात्र अध्यापिका अपना नाम और अनुक्रमांक भी लिखेंगे। आइए दोस्तों बात करते हैं कि हिंदी व्याकरण की पाठ्ययोजना कैसे बनाई जाती है। दोस्तों हिंदी व्याकरण की पाठ्ययोजना में सबसे पहले आते हैं सामान्य उद्देश्य का सोपान। इसमें हिंदी भाषा से संबंधित, उसके भाषा के कौशलों से संबंधित और जो हिंदी व्याकरण है उससे संबंधित कुछ उद्देश्य होते हैं जो हमें लिखने होते हैं। उसके बाद आता है अनुदेशनात्मक उद्देश्य का सोपान, जो हमारे प्रकरण से संबंधित होता है। हमारा प्रकरण है पर्यायवाची शब्द, तो उससे संबंधित जो उद्देश्य होते हैं कि पर्यायवाची शब्दों को पढ़ने के बाद बच्चों को किन चीज़ों का ज्ञान होगा, बच्चों में किस चीज़ से ज्ञान का विकास होगा, वो चीज़ें हम यहाँ लिखेंगे। जैसे छात्र पर्यायवाची शब्दों को जानकर शब्द भंडार का संवर्धन करेंगे, या जैसे कमल, जलज, पंकज, नीरज, ठीक है, तो जो कमल शब्द है उसके तीन नाम हो गए, तो क्या होगा, जो बच्चों का ज्ञान है संवर्धन यानी ज्ञान बढ़ेगा बच्चों का, कि अगर उनको कहीं कमल शब्द का यूज करना है तो उसकी जगह वो पंकज या नीरज शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। उसके बाद छात्र पर्यायवाची शब्दों के माध्यम से अनेक नवीन शब्दों का ज्ञान प्राप्त करेंगे। अब जब बच्चे पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे तो अनेक अनेक शब्द आएंगे ना, कि एक शब्द के कम से कम दो तीन अर्थ तो जानेंगे कि इसको भी इसी नाम से जाना जाता है, तो उनके जो शब्द हैं, नए शब्द हैं, ठीक है, उनको वो समझ सकेंगे और अपने ज्ञान के भंडार में उनका विकास कर सकेंगे। उसके बाद हिंदी भाषा के शुद्ध और परिमार्जित रूप को जानेंगे, यानी कि जो हिंदी भाषा है, ठीक है, उसमें जो शब्द हैं वो किस तरीके से हैं, किस तरीके से लिखे जाते हैं, कैसे उनको बोला या पढ़ा जाता है और किस तरीके से उनमें चेंजेस हुए हैं, परिवर्तन हुए हैं और उनका शुद्ध रूप क्या है उसको जान सकेंगे। इसके बाद आता है सहायक सामग्री का सोपान। दोस्तों इसमें जो आपके प्रकरण से संबंधित या जो चीज़ें आपको पढ़ाने के लिए आवश्यक है, ठीक है, जो सहायक है उनको आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे श्यामपट्ट या श्याम फलक, फ्लैश कार्ड या चार्ट इत्यादि अगर आप बच्चों को दिखाना चाहते हैं या कुछ लिखकर वाक्य दिखाना चाहते हैं, और चौक, मार्जनी, संकेतिका और प्रस्तुति साधन अगर आप पीपीटी के माध्यम से ही पढ़ाना चाहते हैं तो उसको भी यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद आता है पूर्व ज्ञान का सोपान। पूर्व ज्ञान के सोपान में जो बच्चों का प्रकरण है, जैसे पर्यायवाची शब्द, उससे पहले बच्चों का क्या ज्ञान होना चाहिए, बच्चों को किन चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए, बच्चों को क्या पता होना चाहिए, उसको हम यहाँ पर लिखते हैं। जैसे कि छात्र पर्यायवाची शब्द के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। क्या बच्चों को पता होता है कि पृथ्वी के पर्यायवाची शब्द होते हैं ना, भू, भूमि, वसुंधरा, वसुधा, ठीक है, जैसे सूरज का रवि, भानु, भास्कर, इस तरीके से उनको जानते हैं, थोड़ा सा उनको बोध होता है, लेकिन सभी शब्दों का नहीं होता, इसलिए उनको पर्यायवाची शब्द भी पढ़ाना चाहिए। दोस्तों वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर लेता हूँ कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, ताकि इस वीडियो का और इस पाठ्ययोजना का कोई भी सोपान आपसे मिस ना हो। दोस्तों पूर्व ज्ञान के बाद आता है प्रस्तावना का सोपान, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जब भी आप अपना प्रस्तुतिकरण करते हैं तो प्रस्तावना से ही करते हैं और यहीं से आपकी जो पाठ्ययोजना प्रारंभ होती है जब आप बच्चों के सामने प्रेजेंट करते हैं। और ध्यान रहे कि जो प्रस्तावना है में प्रश्न होते हैं वो तीन से पाँच प्रश्न हो, इससे ज़्यादा ना हो, और जो प्रश्न है वो एक दूसरे से जुड़े हुए हों जिगजैग फॉर्म में, यानी कि जो पहला प्रश्न है उसका जो आंसर आएगा उसी आंसर से ही दूसरा प्रश्न बनना चाहिए और दूसरे प्रश्न के आंसर से तीसरा प्रश्न। लेकिन ध्यान रहे जो भी आपका अंतिम प्रश्न हो या आखिरी प्रश्न हो वो समस्यात्मक होना चाहिए। प्रस्तावना के बाद आता है उद्देश्य कथन का सोपान। यहाँ पर जो छात्र अध्यापक है, छात्र अध्यापिका उद्देश्य कथन करती हैं कि बच्चों आज हम विभिन्न शब्दों के पर्यायवाची शब्दों को जानेंगे तथा अध्ययन करेंगे कि अब बच्चों आज हम पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं या क्या होते हैं उनको जानेंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद आता है प्रस्तुतिकरण का सोपान। इसमें आप एक चार्ट में या ब्लैक बोर्ड में बच्चों के सामने कुछ पर्यायवाची शब्द लिख दीजिए और उनके क्या-क्या पर्यायवाची होते हैं उनको भी लिख सकते हैं, जिसके अनुसार आप आगे के जो प्रश्न है या बच्चों से पूछ सकते हैं। और यहाँ पर जो कुछ पर्यायवाची शब्द लिखे हैं इनको आप बच्चों को बता सकते हैं कि ये पर्यायवाची हैं, इनके ये पर्यायवाची होते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, बच्चों का विश्लेषण हो जाता है कि बच्चों को पता चल जाएगा कि हाँ इस तरीके से बहुत सारे शब्द होते हैं जिनके कई नाम होते हैं जिनको पर्यायवाची कहा जाता है। जैसे रात को हम निशा, रात्रि, रजनी भी कहते हैं, फूल को कुसुम, पुष्प, सुमन भी कहते हैं, और पहाड़ को पर्वत, गिरी, शैल आदि के नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरीके से बच्चों को थोड़ा सा बोध हो जाएगा कि हाँ आज हम नए शब्दों को जान रहे हैं, अच्छी से चीजें पढ़ रहे हैं। उसके बाद आता है संश्लेषण का सोपान। इसमें भी आप दो से तीन प्रश्न बच्चों से पूछ सकते हैं कि आपने जो पर्यायवाची शब्द बताए हैं या समझाए हैं बच्चों को समझ में आया है, याद हुआ है या नहीं, या कोई शब्द बच्चों को बोलने में समस्या तो नहीं आ रही है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। जैसे एक प्रश्न है, पृथ्वी शब्द के दो पर्यायवाची शब्द बताइए। अब बच्चों को आपने अभी बताया है प्रस्तुतिकरण में, तो आप बच्चों से पूछ सकते हैं, तो अगर उनको बोध होगा, उन्हें समझ होगा तो वो बता दें कि भू, भूमि, वसुंधरा, वसुधा, इस तरीके से पर्यायवाची शब्द है। फिर दिन शब्द का एक पर्यायवाची बताइए, तो दिन, दिवस, है ना, वासर, इस तरीके से बता सकते हैं। फिर आप बच्चों को बताएंगे कि पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं, ठीक है। तो जिन शब्दों के समान अर्थ हों वे पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। आप इसको सरल तरीके से बता सकते हैं कि जैसे कोई एक शब्द है, ठीक है, फूल है, और उसका कोई एक दूसरा शब्द है कुसुम, तो फूल और कुसुम दोनों का अर्थ एक ही है, यानी पुष्प, ठीक है, तो ये समान अर्थ वाले हो गए, यानी पर्यायवाची शब्द हो गए। जैसे कि जिन शब्दों के समान अर्थ हो, तो फूल और कुसुम का समान अर्थ क्या है, पुष्प, ठीक है, तो इस तरीके से वो क्या हो गया, पर्यायवाची शब्द हो गए। फिर आता है दोस्तों नियम लेखन का सोपान। यहाँ पर आप बच्चों को बताएंगे कि नियम क्या है पर्यायवाची शब्दों का। तो एक समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहा जाता है, यानी कि जो शब्द हैं उन शब्दों का अगर एक ही अर्थ निकल रहा है, ठीक है, तो वो पर्यायवाची शब्द कहलाएंगे। अब जैसे एक, मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ कि जैसे आपका स्कूल में कोई और नाम होगा, कॉलेज में कोई और नाम होगा, ठीक है, दोस्त किसी और नाम से बुलाते होंगे, घर में आपको किसी और नाम से बुलाया जाता होगा, तो आप हैं तो एक ही व्यक्ति, लेकिन आपके नाम अलग हैं। तो अगर आपको सोनू मोनू, ठीक है, किसी भी नाम से बुलाया जाता है, लेकिन आपको ही बुलाया जाता है, तो आपके क्या हुए, ठीक है, क्या हुए कि बहुत सारे शब्द हो गए, ठीक है, लेकिन है तो आप एक ही, तो एक समान अर्थ प्रकट करने वाले, यानी जो सभी शब्द लिए हैं उनका एक ही अर्थ क्या है, आप, ठीक है, तो उनको क्या कहेंगे, पर्यायवाची शब्द। जैसे पृथ्वी का क्या है, भू, भूमि, धरती, धरा, वसुधा, वसुंधरा, ये सा, ये सारे क्या है, पर्यायवाची शब्द हैं। तो नियम लेखन के बाद आता है मूल्यांकन प्रश्नों को सोपान। अब यहाँ पर आप बच्चों का मूल्यांकन करेंगे कि छठी क्लास के बच्चे उनको पर्यायवाची शब्द समझ में आए हैं, याद हुए हैं कि नहीं, तो उसके लिए आप बच्चों से तीन से चार प्रश्न छोटे छोटे पूछ सकते हैं मूल्यांकन के लिए। दोस्तों उसके बाद आता है प्रयोग अभ्यास का सोपान। इसमें भी बच्चों के अभ्यास के लिए कि बच्चों को अच्छे से पर्यायवाची शब्द समझ में आ जाए, याद हो जाए, उसके लिए भी आप एक से दो प्रश्न बच्चों से अभ्यास में पूछ सकते हैं। और उसके बाद आता है गृह कार्य का सोपान। इसमें बच्चों को गृह कार्य के लिए उनके स्तर के अनुसार, जैसे कि पृथ्वी, जल, सूर्य, देवता और दिन के तीन तीन पर्यायवाची शब्द याद करके आइए, इस तरीके से आप बोल सकते हैं। दो दो शब्द भी आप बच्चों को गृह कार्य के लिए दे सकते हैं कि किसी शब्द के आप दो दो शब्द लिख करके लाइए कि पर्यायवाची क्या है। इससे क्या होगी, बच्चों को सरल तरीके से और अच्छे से पर्यायवाची शब्द समझ में आ जाएंगे और वो जान सकेंगे कि पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं और अपने उन सभी दोस्तों के साथ शेयर करें जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। और हमारे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। धन्यवाद।